आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Our question is which of the following oxide is thermally least stable? Thermally least stable यानी अगर इसको हीट दी जाए तो ये ब्रेक हो जाए, ऐसा कौन सा वाला है अपने पास ऑक्साइड, ये बताना है हमें। तो देखो बच्चों, जिसकी रिएक्टिविटी हाई होगी वो क्या होंगे, प्रोडक्ट बनाने के बाद वो क्या करेंगे, अनस्टेबल हो जाएँगे। तो अपने पास जो कैल्शियम है, कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ठीक है, पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, ये जितनी भी मेटल्स है अपने पास, एस ब्लॉक की जो मेटल्स होती है, ब्लॉक एस, एस ब्लॉक की जो मेटल होती है हाई रिएक्टिव होती है, हाई रिएक्टिव मेटल होती है। तो ये क्या होंगे कि जैसे ही इनको टेम्परेचर मिलेगा तो ये तुरंत क्या करेंगे, रिएक्शन करना स्टार्ट कर देते हैं। तो अपने ऑप्शन देखा जाए तो ऑप्शन में अपने पास मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम भी नहीं है, Fe भी नहीं है और Ag भी नहीं है। ये तीनों मेटल जो है ये एस ब्लॉक से बिलोंग नहीं करती। जहाँ पर A L two O three है इसका टेम्परेचर तो बहुत ज़्यादा हाई होता है तब जाके ये ब्रेक होता है, ठीक है। एल टू ओ थ्री तो बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर देने पे क्या होता है, ये ब्रेक होता है या डीकम्पोज होता है। अपने पास कैल्शियम ऑक्साइड है एस ब्लॉक का ऑक्साइड, इसको अगर आप क्या करो थोड़ा सा हीट देते हो तो ये ब्रेक होना स्टार्ट हो जाता है, ये थर्मली अनस्टेबल होता है, ठीक है बच्चों। तो अपने पास करेक्ट ऑप्शन रहेगा हमारा फर्स्ट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।